उत्तर प्रदेश के कानपुर में एक बार फिर बड़ी खबर सामने आई है बताया जा रहा है कि कानपुर देहाद जुले में रेलवे ट्रैक पर एक छोटा गैस सिलेंडर मिला है अगर कोई भी ट्रेन इस सिलेंडर से टकरा जाती तो बड़ा हाथसा हो सकता था ट्रेन को नुकसान पहुँचाने की ये कोई पहली घटा नहीं है जी हाँ इस से पहले भी हाल में कानपुर में कालंदी एक्सप्रेस को पल्टाने की साज़िश रची गई थी इसके लिए रेलवे ट्रैक पर एलपीजी सिलेंडर रखा गया साथ ही रेलवे लाइन के पास पेट्रोल और बारूद भी बरामत किये गए थे जानकारी के मताबिक नौर्थन सेंट्रल रेलवे के प्रियागराज डिविजन के फेरूंबर रेलवे स्टेशन के पास ट्रैक पर एलपीजी का छोटा सिलेंडर मिला यहां मालगाड़ी गुजरने वाली थी लेकिन लोको पाइलेट ने उससे पहले ही मालगाड़ी को रोग दिया जिसकी वज़े से एक बड़ा हाथ सा टल गया है बता दे जिस जगा रेलवे ट्रैक पर गैस सिलेंडर मिला है वो जगा कानपुर देहात में आती है इस मामले में रेलवे सुरक्षा बलके एसपी ने बताया कि रेलवे ट्रैक पर पांच किलो की शमता वाला एलपीजी सिलेंडर बिना गैस के रखा हुआ था उन्होंने बताया कि ट्रैन की स्पीड काफे धीमी थी लोको पाइलेट ने जब सिलेंडर को देखा तो एमर्जंसी ब्रेक लगाई उसके बाद अधिकारियों को इसकी सूचना दी गई इस मामले में आरपीफ ने जाच शुरू कर दी है साथ ही इसकी जानकारी स्थाने पुलिस को भी दे दी गई है कालंदी एक्सप्रेस को उड़ाने की हुई थी साजिश बीते आठ स्टंबर की रात करीब साड़े आठ बजे कान्थपूर में कालंदी एक्सप्रेस ट्रेन को ब्लास्ट कर उड़ाने की साज़श रची गई थी प्रियागराथ से भिवानी के ओर जाने वाली कालंदी एक्सप्रेस रेलवे ट्रैक पर रखे एलपीजी गैस से भरे सिलेंडर से टकरा गई थी इसके बाद तेज आवाज हुई इतना ही नहीं घटना स्थल पर पेट्रोल से भरी बोतल और माचिस के साथ बारूद मिला इस मामले की जाँच अब NIA कर रही है साथ ही UP ATS पुलिस और जी आरपी भी इसकी जाँच में लगी हुई है इस घटना के दो दिन बाद 10 सितंबर को राजस्थान के अजमेर में मालगाडी को पलटाने की साज़श भी सामने आई अजमेर के सरधना में रेले ट्रैक पर सिमेंट के करीब 70 किलो के दो ब्लॉक रख कर मालगाडी को डीरेल करने की कोशिश की गई थी गरी मत रही कि ट्रेन सिमेंट ब्लॉक को तोड़ती हुई आगे निकल गई और कोई बड़ा हाथसा नहीं हुआ इसको लेकर पुलिस थाने में F.I.R. दर्श कराए गई है इन दो घटनाओं के अलावा सितंबर से पहले भी ऐसी घचनाएं सामने आती रही है सत्रागस की रात कानपुर जहांसी रूट पर साबरमती एक्सप्रेस के 22 डब्बे इंजन समेत पट्री से नीचे उतर गई थे ये ट्रेन वारा नसी से अहमदा बाद जा रही थी हाथसे का शिकार हुई ट्रेन के ड्राइवर ने बताया कि बोल्डर के इंजन से टकराने के कारण हाथसा हुआ क्योंकि जैसे ही बोल्डर इंजन से टकराया वैसे ही इंजन के काईटल गार्ड में बुरी तरह से शती पहुँची थी इस हाथसे की जाच भी की जा रही है